होटल से भी बढ़िया colourful बूंदियाँ घर पर बना करके तैयार करेंगे। इन बूंदियों को कोई भी फेस्टिवल पर बना करके तैयार किया जा सकता है। आइए इन बूंदियों को बनाना शुरू करें। हमने एक बाउल लिया है, इसमें एक कप बेसन ले लेंगे। ये डेढ़ सौ ग्राम के लगभग है। थोड़ा सा खाना सोडा यूज़ करेंगे, इसे बूंदियाँ अच्छे तरीके से फूलती हैं। खाना सोडा डालने के बाद स्पून से मिक्स कर देंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे, बैटर तैयार कर लेते हैं। घोल में गुठलियाँ ना रहें, जो सुविधा आपके पास है उसे घोल बनाकर तैयार कर सकते हैं। बूंदी वाला बैटर लिक्विड कंसिस्टेंसी में रहता है, आप चेक कर सकते हैं। झारे में थोड़ा सा बैटर को डालिए, आसानी से बूंदियाँ निकलती हैं, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। बूंदी बनाने के लिए बैटर परफेक्ट तैयार हो चुका है। आपको एक ही कलर की बूंदी बनाना है तो इसी बैटर में आप बूंदी कलर इस्तेमाल कर सकते हैं। हम colourful बूंदियाँ बनाएंगे तो इस बैटर को दो से तीन पार्टों में डिवाइड करेंगे, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। हमें जो भी कलर इस्तेमाल करना है इस बैटर में डाल देते हैं और इसे घोल करके तैयार कर लेते हैं। तो हमने डार्क ऑरेंज कलर का इस्तेमाल किया है। अच्छे से घोल लेंगे। आपके पास लिक्विड फूड कलर है तो इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे पास ड्राई कलर थे तो मैंने इन्हीं का इस्तेमाल किया है। इसी प्रकार स्पून में एक चौथाई हिस्सा ग्रीन कलर भी बैटर में डाल देते हैं और घोल करके तैयार कर लेंगे। हमने दो कलर बैटर बना करके तैयार कर लिया है। अब बारी है तीसरे की। तो यहाँ पर स्पून में एक चौथाई हिस्सा येलो कलर डाल देते हैं। इसे भी मिक्स कर देंगे। कलर बैटर में अच्छे तरीके से मिक्स होना चाहिए। बैटर तैयार करने के बाद पाँच मिनट रेस्ट पर रख देते हैं। तब तक चाशनी बना करके तैयार कर लेंगे। एक पैन को लेते हैं, उसमें शुगर को डाल देते हैं। तो शुगर उतनी ही यूज़ करेंगे जितनी हमने बेसन का यूज़ किया है। एक कप बेसन के लिए एक कप शुगर यूज़ किया है। एक कप पानी डाल देंगे। गैस को ऑन करेंगे और पैन को गैस पर रख देते हैं। गैस की फ्लेम हाई कर देते हैं। चम्मच से चला देंगे ताकि शुगर तले में चिपके ना। 10 मिनट बाद आप देख सकते हैं शुगर कितने बढ़िया तरीके से घुल चुकी है। चाशनी में अपनी पसंद के कुछ फ्लेवर्स ऐड कर सकते हैं, जैसे इलायची फ्लेवर, केवड़ा एसेंस, गुलाब जल अपनी पसंद से डाल सकते हैं अगर यूज़ करना चाहें तो। कितना बढ़िया उबाल आने लगा है, कुछ देर वेट करते हैं। बूंदी वाली चाशनी थोड़ी सी चिपचिपी रहती है और बूंदी उसे ऑब्जर्व भी कर ले। इस प्रकार की चाशनी हमें बनाकर तैयार करना है।
चाशनी को चेक करते हैं। थोड़ी सी चाशनी उंगलियों में लेंगे और चिपका करके देखेंगे। काफ़ी देर तक उंगलियों में चिपचिपाहट रहती है, यानी चाशनी तैयार हो चुकी है। Bundi बनाने के लिए ऑयल को हाई फ्लेम में गर्म होना चाहिए, तभी गोल गोल बूंदियाँ बनती हैं, वरना बूंदियाँ चपटी हो जाती हैं। मैंने छोटे झारे का इस्तेमाल किया है, जो हर घर में आसानी से मिल जाता है। आपके पास Bundi बनाने वाला बड़ा झारा है तो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑयल पैन के ऊपर झारे को रखना है, बैटर को डालते जाना है, बूंदियाँ अपने आप निकलते जाएंगी। इसी प्रकार सभी बूंदियों को डाल देंगे, थोड़ा फैलाकर डालेंगे ताकि एक दूसरे से चिपके ना। कुछ देर बूंदियों को इसी प्रकार सिकने देते हैं और जब सिक जाएंगी तो उन्हें निकाल लेंगे। इसी प्रकार बूंदियों को सेक करके तैयार करेंगे। जब आपको दूसरे कलर वाली बूंदियाँ सेक कर तैयार करना है तो झारे को अच्छे से साफ कर लीजिए। ग्रीन वाले बैटर की Bundi भी इसी प्रकार से तैयार कर लेते हैं। ग्रीन वाली बूंदियाँ भी तैयार हो चुकी हैं। इसी प्रकार येलो Bundi भी डाल करके तैयार कर लेंगे। Bundi भी तैयार है, चाशनी भी तैयार है। Bundi को चाशनी में डाल देंगे। ग्रीन बूंदियाँ भी डाल देंगे। येलो Bundi भी डाल देंगे। आप चाहें तो सभी बूंदियों को इकट्ठा करके भी एक साथ चाशनी में डाल सकते हैं। चाशनी के साथ Bundi मिक्स करते हैं ताकि जो Bundi है चाशनी को अच्छे से ऑब्जर्व कर लें और रस भरी Bundi बन करके तैयार हो जाए। Bundi तैयार है, चार पाँच घंटे के लिए रेस्ट पर रख देते हैं। आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया खिली खिली बूंदियाँ बन करके तैयार हो चुकी हैं। इन बूंदियों को Prasad के लिए बनाइए या फंक्शन के लिए पंद्रह दिन रखकर यूज़ कर सकती हैं। recipe आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं अगली recipe के साथ। Bye bye.